So hey guys welcome to the channel we back और गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको जस्ट शो करूंगा यहाँ पर जो Pokemon go में अवेलेबल होती है gym, उसमें अगर आपको गोल्ड बैज या फिर कहूँ सिल्वर बैज या फिर ब्रॉन्ज बैज अगर आपको मिल जाता है तो उसके क्या बेनिफिट होते हैं और उससे क्या आपको ज़्यादा रिवॉर्ड मिलते हैं या फिर नहीं। तो पहला जो क्वेश्चन होता है वो आता है हमारे माइंड में कि उससे क्या बेनिफिट होता है, एंड then अगर बेनिफिट होता है तो क्या बेनिफिट होता है, क्या हमें अच्छे रिवॉर्ड्स मिलते हैं जो हम कभी नोटिस नहीं करते हैं उस चीज़ को लेकर। तो वही सब कुछ चीज़ें क्लियर करूंगा इस वीडियो में कि क्या बेनिफिट होता है जब भी आपको गोल्ड बैज या फिर कहूं तो सिल्वर बैज मिल जाता है gym के थ्रू, और वहां पर आपको क्या ऐसी चीजें स्पेशल मिलती हैं जो शायद ही आपने कभी नोटिस करी होंगी। I hope आपको ये वीडियो भी बहुत हेल्पफुल लगे। सो लेट्स स्टार्ट this. लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पर ये शो कर दूं, अगर आपके पास iOS या फिर iphone डिवाइस है और आप उसमें स्पूफिंग करना चाहते हैं तो आपके लिए सबसे बेस्ट होगा यहाँ पर Dr.Fone.
वीडियो।
इसका मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और इसके थ्रू फ्रेंड्स यहाँ पर आप वन क्लिक में अपनी लोकेशन चेंज कर पाएंगे और इजी वे में स्पूफिंग कर पाएंगे आपके iphone के अंदर। यहां पर फ्रेंड्स मैं आपको ये क्लियर कर दूं, इसमें बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं। यहां पर आप जस्ट वन क्लिक में लोकेशन चेंज कर पाएंगे, यहां पर अपना खुद का रूट बना सकते हैं, जस्ट यहां पर सिंगल रूट भी आप क्रिएट कर सकते हैं, और नहीं तो अगर आपको मल्टीपल रूट्स क्रिएट करने तो वो भी आप यहां पर इजी वे में कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और आप स्पूफिंग का एंजॉय कर पाएंगे Pokemon go के अंदर। और यहां पर सबसे फेवरेट ऑप्शन जॉयस्टिक भी अवेलेबल है, जिसके थ्रू भी आप यहां पर अपनी लोकेशन को मूव कर सकते हैं। जस्ट यहां पर आप Pokemon go में इसका यूज कर सकते हैं, जो आपके लिए बहुत ज्यादा बेस्ट होगा। तो आपके पास अगर iphone या फिर iOS डिवाइस है तो ये सबसे बेस्ट मेथड होगा, जाकर आप लिंक चेक कर सकते हैं, मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से इसको डाउनलोड करके आप स्पूफिंग यूज कर सकते हैं। ऑलराइट गाइस, यहां पर मैं आप सभी को बता दूं, सब कुछ चीजें मैं प्रूफ के साथ बताऊंगा, ये नहीं है कि मैं आपको बस बातें ही बोलूंगा, जस्ट आपको चीजें भी बताऊंगा कि हाँ ये कैसे चीजें वर्क करती हैं। देन यहां पर अगर आपको गोल्ड बैज या फिर सिल्वर बैज मिलता है तो आपको रिवॉर्ड में कुछ बेनिफिट होता है या नहीं, या फिर कुछ ज्यादा ही अच्छा बेनिफिट होता है उस चीज को लेकर, वो सब कुछ बातें मैं आपको क्लियर करूंगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं उस gym में जाता हूं जहां पर फ्रेंड्स मुझे कोई भी बैज अवेलेबल नहीं है, यानी कि मैंने उस gym में कुछ भी ज्यादा एक्टिविटीज नहीं करी है। तो जस्ट अब मैं स्पिन करता हूं gym की पॉकेस्टॉप एंड यहां पर फ्रेंड्स आप रिवॉर्ड देख सकते हैं कि मुझे क्या रिवॉर्ड मिले हैं, बहुत ज्यादा कम रिवॉर्ड मिले। अब मैं आता हूं एक लेवल ऊपर, यानी कि सिल्वर मेडल, यानी कि जिस gym में मुझे सिल्वर बैज अवेलेबल होगा उस gym में मैं जाता हूं एंड देन यहां पर मैं जस्ट रिवॉर्ड या फिर कहूं तो पॉकेस्टॉप की gym को स्पिन करता हूं। तो यहां पर देख सकते हैं फ्रेंड्स मुझे जो रिवॉर्ड मिला है वो उस gym से बहुत ज्यादा मिले हैं, ज्यादा भी इतने नहीं मिले लेकिन हाँ उस gym से बहुत ज्यादा मिले, क्योंकि इस gym में मेरा सिल्वर मेडल अवेलेबल है। और आप जैसा कि नॉर्मली चीजें ये देख सकते हैं कि ये जो gym है वो सिल्वर बैज अवेलेबल है मेरे लिए, क्योंकि इसमें मैंने थोड़ी ज़्यादा एक्टिविटीज़ करी हैं इस gym में। और कहूँ बात यहाँ पर कि मुझे जो रिवॉर्ड मिले हैं वो और ज़्यादा भी मिले हैं उस gym के, अगर मैं कंपेयर करूँ दोनों को ही। अब मैं चलता हूँ फ्रेंड्स यहाँ पर मेरी गोल्ड मेडल जिस अवेलेबल है जिस gym में, और बहुत सी ऐसी gym है जहां पर मुझे गोल्ड गोल्ड बैज है वो अवेलेबल है, लेकिन मैं अभी जो ये नियर बाय है उसी gym में आपको जस्ट जाकर शो करता हूँ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप ये देख लें जो ये gym है वो अवेलेबल है मेरे लिए गोल्ड बैज से रिलेटेड, और यहाँ पर मुझे गोल्ड बैज मिल चुका है। तो यहाँ पर मैं अब चलता हूँ और मैं स्पिन करता हूँ इस gym की पॉकेस्टॉप पर, यहाँ पर क्या रिवॉर्ड होते हैं वो मैं जस्ट आपको शो कर देता हूँ। मैं अगर कंपेयर करूं किसी भी gym से जहां पर मैंने सिल्वर को स्पिन किया था, देन यहां पर मैंने कोई भी बैज अवेलेबल नहीं था उससे स्पिन किया, आप देख सकते हैं यहां पर ज़्यादा रिवॉर्ड्स मिले, पोकेबॉल्स भी ज़्यादा मिली हैं। जस्ट यहां पर कैंडीज कहूँ, बेरी मिली, बेरी की बात करूं तो वो भी मुझे जस्ट ज़्यादा ही मिली हैं। तो आप जस्ट नॉर्मल सा एक कंपेयर वो आप नॉर्मली समझ गए होंगे। अगर आपके पास gold gym होती है या फिर कहूँ तो गोल्ड बैज अवेलेबल होता है जिस gym में, तो वहाँ पर आपको अगर पोकेस्टॉप स्पिन करते हैं उस gym की तो आपको रिवॉर्ड जस्ट ज़्यादा मिलेंगे, एक्सपी भी आपको जस्ट ज़्यादा मिलेगी। अगर आपको जो भी स्पिन करते हैं उसकी जो एक्सपी मिलती है वो भी आपको थोड़ी ज़्यादा ही मिलेगी जिस gym में आपके नॉर्मल बैज अवेलेबल है या फिर कोई भी बैज अवेलेबल नहीं है। और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास gold gym अवेलेबल है, आप अगर रेड बैटल करते हैं तो आपको रेयर कैंडीज या फिर मैं कहूँ तो और जो आइटम्स मिलते हैं Pokemon go में, जब भी आप gym विन करते हैं या फिर कहूँ तो रेड बैटल विन करते हैं तो आपको वो रिवॉर्ड ज़्यादा मिलेंगे, आपको रेयर कैंडीज ज़्यादा मिलेंगी। कभी कभी आप नोटिस करते होंगे किसी किसी को ट्वेल्व रेयर कैंडीज मिल जाती हैं जब भी बैटल करते हैं, मुझे भी मोस्ट ऑफ टाइम मिलती है। उसके पीछे का रीज़न यही होता है कि वो जो gym होती है वो मेरे लिए या फिर किसी और के लिए उसमें गोल्ड बैज अवेलेबल होता है, इस वजह से वहां पर आइटम्स उसे ज़्यादा मिलते हैं, जस्ट रिवॉर्ड ज़्यादा मिलता है। और मेन जो इंपॉर्टेंट बात जो अब आपके दिमाग में आ रही होगी वो होगी फ्रेंड्स यहाँ पर कि गोल्ड बैज कैसे गेट कर सकते हैं हम ईजी वे में। तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको कुछ नहीं करना, आपको जस्ट gym को डिफीट करना है, जस्ट उस gym में अपना Pokemon रखना है, उस Pokemon को बेरीज जस्ट उसे देनी है, तो आपका gym का जो बैज है वो जस्ट इंक्रीज होता रहेगा। और आपको एक दिन या फिर कहूँ तो कुछ ही दिनों में 15 टू 20 डेज में अगर आप डेली ये एक्टिविटी करते हैं तो आपको वहां पर गोल्ड बैज मिल जाएगा। और आप इजी वे में जो ये रिवॉर्ड्स हैं या फिर कहूँ तो एक छोटी सी चीज़ें हैं, इतनी भी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ एक छोटी सी चीज़ है जो आप गेट कर सकते हैं, थोड़े ज़्यादा रिवॉर्ड गेट कर सकते हैं, कुछ ज़्यादा आइटम्स गेट कर सकते हैं, जो एक हमें फ़र्क दिखता है इन तीनों ही चीज़ों के बीच में। आई होप आप समझ गए होंगे मैं क्या समझाना चाहता था। एक छोटी सी चीज़ थी जो मुझे बतानी थी आपको। आई होप आपको ये अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो शेयर करना मिस मत करना, कमेंट में बताना कैसी लगी, और मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए we back फैमिली को we back की तरफ से बाय।